हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन डिस्कस किया था samantar sreni का, जिसमें आपको एक श्रेणी दिया गया था और आपसे पच्चीसवां पद पूछा गया था। लेकिन ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा उससे अलग है और ऐसे क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल हो जाते हैं जब बच्चों को देखिए यहाँ पे छठा पद और चालीसवां पद दे दिया गया है, पचास और एक सौ बावन। फिर आपसे पूछा गया कि ये श्रेणी किस श्रेणी के जो है छठे और चालीसवें पद हैं, ठीक है। तो कोई भी श्रेणी आपको लिखने के लिए सबसे पहले क्या ज़रूरत होगी, पहला पद और डी यानी सर्वांतर ए और डी की ज़रूरत होगी कोई भी श्रेणी अगर आप लिखने जा रहे हैं तो। तो यहाँ पे samantar sreni की अगर मैं बात करूँ तो एनवा पद का जो फॉर्मूला होता है A N is equal to A धन ब्रैकेट में N minus one into D, ठीक। अब आपको छठा पद दिया गया है तो एन बराबर छः लिखेंगे तो ए सिक्स बराबर ए धन छः में से एक जाएगा पाँच और डी, ये बराबर कितना दिया गया आपको पचास, ठीक है। ये आपका समीकरण वन बन जाएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे ए चालीस की, यानी चालीसवां पद के लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा, ए एन बराबर चालीस, ठीक है। ये हो जाएगा ए प्लस चालीस में से एक जाएगा कितना, उनतालीस हो जाएगा, उनतालीस डी बराबर क्या हो जाएगा एक सौ बावन। यहाँ पे देखिए आपका दो समीकरण है। अब दो समीकरण है तो अगर समीकरण दो ऋण समीकरण एक करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये दोनों कॉमन है तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो आपका क्या बचेगा, उनतालीस में से पाँच जाएगा कितना बचेगा चौंतीस, चौंतीस डी बराबर एक सौ बावन में से अगर पाँच ऋण करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ दो, ठीक है। आपको ऐसे ही क्वेश्चंस को सॉल्व करने होते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे सारे क्वेश्चन आपके samantar sreni के सॉल्व हो जाएंगे और अच्छा स्कोर आप कर पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए डी हमें निकालना है तो डी बराबर क्या हो जाएगा एक सौ दो बटे चौंतीस। अब यहाँ से आपका डी निकल के आ जाएगा तीन, अगर इसको हम भाग देंगे तो चौंतीस तिया एक सौ दो होता है, ठीक है। तो डी की वैल्यू आपकी क्या कितनी आ गई तीन, ठीक है। अब डी की वैल्यू तीन आ गई तो इक्वेशन वन यानी समीकरण वन में अगर डी की वैल्यू तीन रखेंगे तो यहाँ से अगर आपकी ए की वैल्यू निकालेंगे तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा पचास ऋण पाँच डी, पाँच डी मतलब पाँच गुणे तीन, तो ये क्या हो गया पंद्रह, तो ये बराबर हो गया दस में पाँच गया पाँच और चार में से एक गया आपका तीन, यानी पहला पद क्या हो गया आपका पैंतीस, पहला पद पैंतीस हो गया और डी आपका हो गया तीन। अब देखिए पहला पद हम लोगों ने निकाल लिया कितना पैंतीस, सर्वांतर हो गया आपका तीन। अब आप कितने भी टर्म तक, कितने भी पद तक इस सीरीज को लिख सकते हैं, कैसे, पहला पद हो गया पैंतीस, दूसरा पद कैसे निकलेगा ए प्लस डी यानी अड़तीस। अब देखिए तीसरा पद निकालने के लिए फिर इसमें तीन जोड़ देंगे इकतालीस चौथा पद इकतालीस में तीन जोड़ेंगे चौवालीस हो जाएगा। पांचवा पद इकतालीस में चौवालीस में तीन जोड़ेंगे सैंतालीस हो जाएगा। छठा पद निकालने के लिए सैंतालीस में तीन जोड़ेंगे तो पचास, ठीक है। ये मैं इतने टर्म तक क्यों लिख रहा हूँ, आपको प्रूफ करने के लिए, आपको सेटिस्फाई करने के लिए कि यहाँ पे देखिए ए वन हो गया, ए टू हो गया, ए थ्री हो गया, ए फोर हो गया, ए फाइव हो गया, ए सिक्स, यानी छठा पद आपका कितना आ रहा है पचास। और आपको क्वेश्चन में क्या दिया गया, छठा पद कितना है पचास। तो यानी कि ये जो मैंने सीरीज़ लिखा है ये बिल्कुल ही सही है। इस तरीके से आप अपना जो आंसर आ रहा है बोर्ड एग्जाम में लिख रहे हैं तो आंसर को सेटिस्फाई भी कर सकते हैं कि आपने जो सॉल्व किया है वो सही है, ठीक है। तो ये बेसिक तरीका है आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और आगे आने वाले क्लासों में और भी सब्जेक्ट के भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और भी जो टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्री हो गया, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो गया, ये सारे क्वेश्चंस मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.